गुड डे एवरीवन, सभी का दिन शुभ हो। आज मैं यहाँ आप सभी को एक ऐसे रिवॉल्यूशनरी डिवाइस से इंट्रो कराने जा रही हूँ जिसमें ज़बरदस्त टेराहर्ट्ज टेक्निक यूज़ की गई है। ये टेराहर्ट्ज डिवाइस बहुत से लोगों के जीवन और उनके स्वास्थ्य के तरीकों को बदलने जा रही है। तो पेश है आपके लिए the iTeraCare health physiotherapy device. यह आई टेरा केयर डिवाइस रोगी को होने वाली किसी भी स्वास्थ्य समस्या का इलाज और सुधार करने में मदद करेगा। यह जीवन शैली को बदलने वाली दुनिया की 10 सबसे उन्नत तकनीकों में से एक है। अब चीन ने इस तकनीक को एक हेल्थ डिवाइस के रूप में विकसित कर लिया है। इसकी रिसर्च और development Beijing Institute of Science and Technology द्वारा की गई है। उन्होंने पहले इसकी पूरी टेस्टिंग की है और फिर देशांग को ये यूनिट मैन्युफैक्चर करने के लिए अपॉइंट कर दिया और फिलहाल देशांग ही इसका दुनिया में एकमात्र आधिकारिक निर्माता है। प्राचीन यूनानी फादर ऑफ मेडिसिन ने कहा था, अगर हड्डियों को गर्म करने का कोई तरीका हो तो सभी बीमारियों का इलाज किया जा सकता है। महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन ने भविष्यवाणी की थी कि चिकित्सा का भविष्य मेडिसिन ऑफ फ्रिक्वेंसी ही होगी। अब दोनों सच हो गए हैं, क्योंकि हमारा उपकरण गर्मी और फ्रिक्वेंसी वेव्स पैदा करता है। तो यह कह सकते हैं कि चिकित्सा का भविष्य अब यही है। टेराहर्ट्ज क्या है? टेराहर्ट्ज माइक्रोवेव और इंफ्रारेड फ्रिक्वेंसीज के बीच एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बैंड है, जिसमें 30 माइक्रोमीटर से लेकर 3000 माइक्रोमीटर तक फ्रिक्वेंसी होती है। यह डिवाइस हमारे शरीर में सामान्य कोशिकाओं के समान फ्रिक्वेंसी को प्रतिध्वनित करता है, जो कि 2 टेराहर्ट्ज से 17 टेराहर्ट्ज है, जो हमारे शरीर में हमारी कोशिकाओं में प्रति सेकंड लाखों कंपन उत्पन्न करता है। यह चीनी और पश्चिमी कोशिका विज्ञान टेक्नोलॉजी का एक अनूठा कॉम्बिनेशन है। जैसा कि मैंने पहले बताया है, यह स्वास्थ्य, विज्ञान, सैन्य, कृषि और संचार को बदलने के लिए दुनिया में 10 सबसे बेस्ट टेक्नोलॉजी में से एक है। टेराहर्ट्ज फ्रिक्वेंसी 3 किलोमीटर से 30 माइक्रोन के बीच होती है। Milestones of manufacturer 2010 Beijing Institute of Science and Technology द्वारा टेराहर्ट्ज डिवाइस का आविष्कार। 2015 देशांग टेक्नोलॉजी की स्थापना मई 2015 में हुई। 2015 फर्स्ट जनरेशन के मॉडल का उत्पादन किया गया। 2017 सेकेंड जनरेशन के टेराहर्ट्ज डिवाइस का लॉन्च। 2019 थर्ड जनरेशन के टेराहर्ट्ज डिवाइस का launch. 2021 I network iTeraCare terahertz device का लॉन्च।
आई टेराकेयर डिवाइस के पाँच फीचर्स हैं। पहला, सेफ्टी। दूसरा, पेनिट्रेशन। तीसरा, आइडेंटिफिकेशन। चौथा, एक्टिवेशन। और पांचवा, यूजर फ्रेंडली। आइए हम एक एक करके इनको देखते हैं। पहला, सेफ्टी। आई टेराकेयर डिवाइस को Chinese Academy of Science and Technology और सिनोकेम द्वारा प्रमाणित और पेटेंट कराया गया है। इस उपकरण को बिना किसी मतभेद के किसी भी व्यक्ति या बच्चों पर सुरक्षित रूप से इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरा, पेनिट्रेशन। आई टेराकेयर डिवाइस हमारे शरीर में 30 सेंटीमीटर तक हमारे बॉडी में प्रवेश कर सकता है और इस प्रकार यह बोन मैरो, छोटी रक्त वाहिकाओं और कोशिकाओं तक भी पहुँच सकता है। यह डिवाइस रक्त सर्कुलेशन को और बढ़ाता है और शरीर की नमी को समाप्त करता है। तीसरा, आइडेंटिफिकेशन। यह डिवाइस स्वस्थ सेल्स को मजबूत करता है और अस्वस्थ सेल्स को बाहर निकालने के साथ ही डैमेज्ड सेल्स की मरम्मत करता है। यह ब्लड पैसेज और कोशिकाओं को साफ करता है। यह शरीर की सब चौथा, एक्टिवेशन।
है।
आई टेराकेयर डिवाइस उपकरण शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है और कमजोर और निष्क्रिय कोशिकाओं को सक्रिय करके प्रतिरक्षा प्रणाली में सुधार करता है। एक बार जब कमजोर कोशिकाएँ सक्रिय हो जाती हैं तो कोशिकाएँ हमारे शरीर के सिस्टम में बेहतर रक्त प्रवाह के साथ-साथ अपनी वास्तविक क्षमता का प्रदर्शन करती हैं। पांचवा, यूजर फ्रेंडली। इसे यूज करना आसान है। किसी प्रोफेशनल स्किल की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कोई भी इस आई टेराकेयर डिवाइस को संचालित कर सकता है। प्रभावित क्षेत्रों पर बस सीधा यूज करना है। इसके यूज से बेहतर स्वास्थ्य के लिए आठ स्टेप्स हैं। पहला, अस्वस्थ कोशिकाओं को खत्म करना। आई टेराकेयर फ्रिक्वेंसी एनर्जी हमारे शरीर में सामान्य कोशिकाओं के समान लेवल पर है। टेराहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी से कोशिकाएँ जब एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगी तो उससे सभी असामान्य या उत्परिवर्तित कोशिकाएँ समाप्त हो जाएँगी। दूसरा, निष्क्रिय कोशिकाओं को सक्रिय करना। आई टेराकेयर फ्रीक्वेंसी मध्यम तापमान के साथ कोशिकाओं को अवशोषित और सक्रिय करेगी और इस प्रकार निष्क्रिय कोशिकाओं को समाप्त कर देगी। तीसरा, Self Healing बढ़ाना। आई टेराकेयर फ्रीक्वेंसी और हमारे शरीर में सामान्य कोशिकाओं की फ्रीक्वेंसी का समान स्तर है। यह डीएनए और ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को प्रेरित और मजबूत करता है, जिससे यह हमारे शरीर की कोशिकाओं की सेल्फ रिपेयरिंग को बढ़ाता है।
चौथा, मेरिडियंस और लिम्फ को साफ करना। आई टेरा केयर फ्रिक्वेंसी हमारे शरीर में मेरिडियन पॉइंट्स को अनब्लॉक करती है। यह एक्यूपंक्चर बिंदुओं को उत्तेजित करता है, रक्त को शुद्ध करता है और हमारे वेसल्स में रक्त के प्रवाह को नियंत्रित और हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म रेट को बढ़ाता है। मेटाबॉलिज्म रेट जब बढ़ता है तो हमारा शरीर 20 से 30 साल उम्र पहले जैसा काम करता है। पांचवा, माइक्रो सर्कुलेशन में सुधार होना। आई टेराकेयर फ्रिक्वेंसी रक्त वाहिकाओं को पतला करता है। यह रक्त प्रवाह प्रतिरोध और चिपचिपाहट को भी कम करता है। यह पूरी तरह से माइक्रो सर्कुलेशन में सुधार करता है। यह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि एक बार हमारे रक्त प्रवाह को नियंत्रित करने के बाद हमारे पूरे स्वास्थ्य में जबरदस्त सुधार होगा। छठा, ग्लैंड्स को रेगुलेट करना। आई टेराकेयर एंडोक्राइन ग्लैंड्स को नियंत्रित करता है और हमारे अंगों को सुरक्षित करता है। एंडोक्राइन सिस्टम हमारे पूरे शरीर के सिस्टम में एक प्रमुख भूमिका निभाता है। यह हमारे शरीर की प्रणाली को संतुलित करने के लिए हमारी रक्त प्रणाली में हार्मोन भेजता है। सातवां, शरीर की नमी को दूर करना। आई टेराकेयर शरीर की अनहेल्दी नमी को साफ करता है। हमारा शरीर 70% पानी से बना है और अगर यह नमी बढ़ जाती है तो हमारे पैरों में दर्द और सूजन हो जाता है, जिसे वाटर रिटेंशन कहा जाता है। इस तरह आई टेराकेयर हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को संतुलित करेगा। आठवां, ब्लड सर्कुलेशन में सुधार करना। यह हमारे शरीर से इम्प्योरिटीज को साफ करता है। यह शरीर की आंतरिक कोशिकाओं और रक्त को साफ करता है। यह हमारे शरीर में पूरे रक्त प्रसार को बढ़ावा देता है और सुधारता है, साथ ही रक्त के रुकाव को हटाता भी है और समाप्त कर देता है। यह रक्त वाहिकाओं और गांठों को भी नरम करता है। आप निम्न के लिए आई टेराकेयर उपयोग कर सकते हैं। यदि आपको हृदय रोग, धमनियों में रुकावट, धमनियों में कोलेस्ट्रॉल का निर्माण आदि है तो आपके दिल पर आई टेरा केयर का उपयोग किया जा सकता है। यदि आपको गुर्दे की बीमारी या गुर्दे की पथरी है तो इसका उपयोग आपके गुर्दों पर भी किया जा सकता है। इसका उपयोग लीवर पर लिवर रोग जैसे हेपेटाइटिस ए, बी और सी, फैटी लीवर और कैंसर के लिए किया जा सकता है। इसका उपयोग पैनक्रियाज पर डायबिटीज में सिस्टिक फाइब्रोसिस और पैनक्रियाटिक कैंसर वाले लोगों के लिए किया जा सकता है। इसका उपयोग आंखों की समस्याओं जैसे मोतियाबिंद, ग्लूकोमा, डायबिटिक रेटिनोपैथी, लाल आंखें आदि के लिए किया जा सकता है। इसका उपयोग गर्दन की समस्याओं जैसे कि ऊपरी ग्रीवा रीढ़ विकार, स्पाइना बिफिडा आदि के लिए किया जा सकता है।
इसका उपयोग पीठ की समस्याओं जैसे डिस्क हर्निएशन, रीढ़ की हड्डी में अस्थिरता, डिस्क या हड्डी में संक्रमण, कॉडा इक्विना सिंड्रोम आदि के लिए किया जा सकता है। इसका उपयोग कंधे की समस्याओं जैसे रोटेटर कफ की चोट, फ्रोजन शोल्डर आदि पर किया जा सकता है। इसका उपयोग प्रोस्टेट समस्याओं पर किया जा सकता है। यह प्रोस्टेट पर वास्तव में प्रभावी है। यह अंततः दर्द को भी कम करेगा। इसका उपयोग सामान्य से गंभीर घुटने की समस्याओं पर किया जा सकता है। बस दिन में दो बार क्षेत्र का इलाज करें और आपका दर्द 10 दिनों में हल हो जाएगा। इसका उपयोग टखने की समस्याओं पर किया जा सकता है। बस 10 दिनों के लिए प्रभावित क्षेत्र का दिन में दो बार उपचार करें। आपका टखना काफ़ी बेहतर महसूस करेगा। कृपया रक्त संचार के लिए पैरों के तलवों पर प्रतिदिन उपचार करें। प्रतिदिन 10 मिनट के लिए तलवों पर इसका क्लॉकवाइज घुमाएँ। इससे आपका रक्त सामान्य रूप से घूमना शुरू कर देगा। आई टेरा केयर स्वास्थ्य उपकरण के अनेक लाभ हैं। पहला, निर्माता लगातार आई टेरा केयर डिवाइस पर रिसर्च और अपग्रेड कर रहा है। दूसरा, I Terra care three in one core तकनीक पर आधारित है। A terahertz technology, B quantum technology, C optical quartz technology. तीसरा, इस डिवाइस ने अपनी सुरक्षा और प्रभावशीलता के लिए राष्ट्रीय अधिकारियों द्वारा कड़े परीक्षण और निरीक्षण को पास किए हैं। चौथा, फ़िज़िकल थेरेपी इफेक्टिवनेस के लिए आई टेराकेयर के पास चीनी विज्ञान अकादमी से कई परीक्षण रिपोर्ट प्राप्त किए हैं। पांचवा, गुणवत्ता आश्वासन, क्योंकि यह एक साल की वारंटी के लिए प्रमाणित है। छठा, आई टेराकेयर राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्ध प्रमाणित है और यह एक पेटेंट उत्पाद है। सातवां, आई नेटवर्क और इसका उत्पाद आई टेराकेयर 20 से अधिक देशों में एकमात्र वितरक है और धीरे धीरे अपनी वितरकता बढ़ा रहा है। उपयोग सावधानियाँ। पहला, आई टेराकेयर चिकित्सा उपकरण का उपयोग केवल बाहरी उपयोग और भौतिक चिकित्सा के लिए किया जाता है। कृपया इसका उपयोग सीमित सीमा तक ही करें। इसमें ओवरहीट होने पर ऑटो कट ऑफ़ फीचर भी है। दूसरा, एयर इनलेट और आउटलेट। कृपया डिवाइस का उपयोग करते समय एयर इनलेट या आउटलेट को ब्लॉक न करें। धूल के निर्माण को रोकने के लिए नियमित रूप से एयर इनलेट को साफ़ करें। कृपया डिवाइस को हर समय साफ़ रखें। तीसरा, पावर कॉर्ड। डिवाइस का उपयोग करते समय कृपया इसे ज़ोर से ना हिलाएँ। कृपया पावर सॉकेट से अनप्लग करते समय कॉर्ड को ना खींचें।
चौथा, गर्मी, डिसिपेशन। आई टेराकेयर डिवाइस की आंतरिक संरचनाएँ नाजुक क्रिस्टल ट्यूबों से बनाई जाती हैं। अत्यधिक सावधानी से संभलें और कृपया इसे ना गिराएँ। यदि गिर जाता है तो क्रिस्टल ट्यूब टूट सकती है और उपकरण बेकार हो जाएगा। डिवाइस को स्टोर करने से पहले कृपया सुनिश्चित करें कि डिवाइस पूरी तरह से ठंडा हो गया है। शरीर की प्रतिक्रियाएँ। शरीर पर अलग रिएक्शन होना सामान्य है। हर एक व्यक्ति के शरीर में अलग अलग मेटाबॉलिज्म रेट और अलग अलग कोशिकाएँ होती हैं। इससे व्यक्ति को शुरू में अतिरिक्त दर्द हो सकता है, लेकिन कुछ उपचारों के बाद दर्द दूर हो जाता है। यह बात ध्यान रखें कि थेरेपी के बाद कोल्ड ड्रिंक या कोल्ड फ़ूड ना लें और यहाँ तक कि एयर कंट्रोल कमरे में भी ना रहें। थेरेपी के कम से कम चार घंटे बाद नहाना बहुत ज़रूरी होता है। आई टेरा केयर, आपका पारिवारिक स्वास्थ्य साथी।